क्या आपको नर्व डैमेज और नसों का समस्या हो रहा है? आपको जॉइंट में, मसल्स में, हड्डी में, जोड़ों में दिक्कत हो रहा है? आपको उठने बैठने में दिक्कत होता है? तो सावधान हो जाना, क्योंकि आगे जाके ये ऑस्टियोपोरोसिस और नहीं तो ऑस्टियोमैलेशिया जैसा बीमारी का चांस बनता है। आप अगर डॉक्टर के पास इस स्थिति में जाओगे तो डॉक्टर एक कैप्सूल लिखेंगे जिसका नाम है bio D three max soft gelatin capsule. नमस्कार, मैं suranjan kundu, आपका हमसफर और फार्मासिस्ट। आज बताएंगे bio D three max gelatin capsule के बारे में डिटेल्स इंफॉर्मेशन, यानी इसका एमआरपी क्या है, ये कौन कौन बीमारी में किस किस स्थिति में किस किस को दिया जाता है और इसका साइड इफेक्ट क्या है और इसका डोज क्या है, कौन कौन ले सकता है, अगर कोई सावधानियां है तो क्या क्या है, और अंत में एफएक्यू यानी आपका क्वेश्चन और हमारा जवाब इसी वीडियो में दिया जाएगा। इसलिए इस वीडियो अंत तक देखना और ज्यादा से ज्यादा शेयर करना ताकि आपका साथ साथ दूसरा भी लाभ उठा सके। मैकलोड्स कंपनी द्वारा बनाया गया 10 कैप्सूल का कीमत है 298 रुपीज। ना मिलने का स्थिति में नीचे Buy Link दिया हुआ है, आप चाहे वहां से भी डिस्काउंटेड रेट पे और घर बैठे मंगा सकते हो। अभी आप पूछोगे ये जो कैप्सूल है किस किस लोगों को कौन कौन बीमारी में दिया जाता है? Very good question. जिसका ऑलरेडी हड्डी कमजोर हो गया है, बोन डेंसिटी कम हो गया है, कैल्शियम का कमी नजर आता है, जिसका नर्व डैमेज हो गया या नस में दिक्कत है, खिंचाव है, हाथ पैर में जकड़न है, उसको ये कैप्सूल डॉक्टर देते हैं। कभी कभी तो ऐसा भी होता है मरीज का शरीर में कैल्शियम अवशोषण भी नहीं हो पाता, यानी एब्जॉर्प्शन पावर कम हो गया है, तब भी डॉक्टर ये कैप्सूल देते हैं। कभी कभी विटामिन डी भी कमी हो गया है, तब भी डॉक्टर ये कैप्सूल देते हैं। जिसको खून का कमी हो गया है, आंतों में प्रॉब्लम हो गया है, खाना पचाने में दिक्कत होती है, शरीर कमजोर हो गया है, तब भी ये कैप्सूल दिया जाता है। बोन्स का मजबूती के लिए और कैल्शियम का सप्लीमेंट का तौर पे भी ये दिया जाता है। शरीर में कैल्शियम और मैंगनीज हेल्दी बोन्स, नसों और मसल्स के लिए जरूरी है। वही जिंक इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए भी होते हैं। Vitamin K two seven healthy bones और हेल्दी आर्टरीज के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। यही bio D3 capsule ये सारे समस्या का निदान कर सकता है। क्या बात है, इस बात पे लाइक तो हो जाना चाहिए। जो लोग pharmacist kunduji चैनल पे नए हो, प्लीज pharmacist kunduji चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन जाए और सबसे पहले वीडियो देख सके। अगर आपको लिव 52 का बारे में डिटेल्स जानकारी चाहिए तो प्लीज ये वाला वीडियो देख लेना।
अगर आपको ली 52 सिरप के बारे में डिटेल्स जानकारी चाहिए तो प्लीज ये वाला वीडियो देख लेना। अभी आप पूछोगे bio D3 capsule का साइड इफेक्ट्स क्या है। कुछ लोगों को इस कैप्सूल सेवन करने के बाद साइड इफेक्ट्स देखा गया है। कुछ साइड इफेक्ट्स बहुत नॉर्मल है, जैसे कि मितली होना या उल्टी जैसा महसूस होना, थोड़ा सा पेट में दर्द होना, खिंचाव होना, कभी-कभी मुंह का स्वाद भी चेंज हो जाना। अगर इस टाइप का प्रॉब्लम है तो आप 2-3 दिन ठीक ठाक पानी पी लीजिए और खाने में सब्जी का मात्रा बढ़ा दीजिए, तो आप देखोगे ये अपने आप ठीक हो जाएगा। अगर आप ये लेने के बाद आपको भयंकर सर में दर्द हो और असहज यानी ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो, सांस लेने में तकलीफ हो, और नहीं तो ये लेने के बाद आपका शरीर, सारा शरीर में एलर्जी और नहीं तो चकिता चकिता हो जाते हैं, तो आप समझ जाना जे आपको ये कैप्सूल सूट नहीं किया, तो तुरंत ये कैप्सूल को लेना बंद कर दीजिए और फर्दर ट्रीटमेंट के लिए आप डॉक्टर के पास जाए। अभी आप पूछोगे भाई इसका डोजेस क्या है? बहुत ही सिंपल है। जिसका उम्र 16 से लेकर 50 साल का बीच में है, चाहे वो लेडीज हो या जेंट्स हो, रोजाना सुबह नाश्ता का 20 मिनट बाद एक कैप्सूल ले सकते हैं और नहीं तो लंच का 20 मिनट बाद भी एक कैप्सूल ले सकते हैं। रोजाना एक कैप्सूल लेना है। आप बोलोगे भाई जिसका उम्र 50 या उससे ज्यादा है वो क्या करे? अगर उसका ब्लड प्रेशर और शुगर नॉर्मल है तो ले सकता है, लेकिन इनमें से कोई एक प्रॉब्लम है तो डॉक्टर से सलाह से ही अपना दवाई ले। और जिसको उम्र इससे छोटा है, 16 से कम है, वो जो है ऑस्टोकैल्शियम सिरप है वो ले सकते हैं। इसके लिए ये वाला वीडियो देख लेना, इसमें डिटेल्स जानकारी दिया हुआ है। अभी आप पूछोगे इसका कॉम्पोजिशन क्या है, इसमें कौन सा कौन सा इंग्रेडिएंट है। इसमें आपको कैल्सिट्रॉल 0.25 एमसीजी मिल जाएगा, इसमें ईपीए मिल जाएगा जो कि ओमेगा 3 फैटी एसिड का ही एक टाइप है, वो 180 एमजी मिल जाएगा, और डीएचए जो कि ओमेगा 3 फैटी एसिड का ये एक टाइप है वो 120 एमजी मिल जाएगा। इसमें मिथाइल कोबालामिन आपको मिल जाएगा जो कि विटामिन बी ट्वेल्व है, 1500 एमसीजी मिल जाएगा। इसमें फोलिक एसिड 400 एमसीजी मिल जाएगा, बोरोन 1.5 एमजी मिल जाएगा और कैल्शियम कार्बोनेट 500 एमजी मिल जाएगा। जो कैल्सिट्रॉल है वो शरीर में कैल्शियम का स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है और आंतों में कैल्शियम का अवशोषण और किडनी द्वारा इसका प्रतिरोधन का बढ़ावा देते हैं, जिससे खून में कैल्शियम का स्तर बढ़ने लगता है। ईपीए एंड डीएचए ये ऐसा चीज है जो अध्ययन से पता चला है जे ये रेटिनॉल और जो प्रतिरक्षा कार्य प्रणाली है उसको विकास के लिए बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करते हैं। ये सूजन को कम करता है, धमनी रोग और जो प्रमुख कोरोनरी हृदय से संपर्क रखते हैं उसको भी ये प्रभावित करते हैं। मिथाइल कोबालामिन जो कि विटामिन बी ट्वेल्व है, ये मस्तिष्क और तंत्रिका में जो सेल्स है उसको उत्पादन करने में महत्वपूर्ण रोल अदा करते हैं।
और जो फोलिक एसिड है, जो विटामिन बी नाइन है, वो रेड ब्लड सेल्स को बनाने में मदद करता है और आपका फेफड़ा में ऑक्सीजन ले जाने के काम के भी मदद करते हैं। बोरोन एक महत्वपूर्ण ट्रेस एलिमेंट है जो कि हड्डी को विकास के लिए भी काम करता है। आपको अगर घाव बढ़ना है उसको भी सुधार के लिए भी काम करता है। आपको शरीर में एस्ट्रोजन, टेस्टोस्टेरोन और विटामिन के उपयोग के लिए भी ये फायदा पहुंचाता है। और कैल्शियम कार्बोनेट जो कि आपका शरीर में जो पेट में जो एसिड का मात्रा है वो कम करके एसिड और बेस का बैलेंस करता है और आपको हड्डी को मजबूत करने के लिए भी बहुत अच्छा काम करते हैं। Bio D3 max capsule का कोई इंटरेक्शन है या नहीं है? कुछ मेडिसिन है जो इंटरेक्ट कर जाता है, जो कि डॉक्टर आपको बता देते हैं। फिर भी आपका नॉलेज के लिए बता दूं, जैसे आप अगर शराब सेवन करते हो, एसिटोमिनाफिन, एमिनो सैलिसाइलिक एसिड, एम्लोडिपिन, कुछ एंटीबायोटिक दवाई है, एस्पिरिन है, इस टाइप का जो भी दवाई है वो इंटरेक्ट कर जाता है, इसलिए इससे बच के रहना चाहिए। तो आप पूछोगे भाई ये दवाई लेने का सावधानियां क्या क्या है? जिसका ऑलरेडी इस टाइप का जो भी दवाई है इसका इंग्रेडिएंट से अगर एलर्जी है तो आप इसको इस्तेमाल ना करें। बच्चे से इस दवाई से दूरी बना के रखें, इसका एक्सपायरी डेट ठीक से चेक करें, खाली पेट में ये दवाई ना ले। और जो प्रेग्नेंट वुमेन है, लैक्टेशन मदर है, उसको भी दवाई लेने का पहले डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें। जिसका किडनी, हार्ट और लीवर का क्रॉनिक डिजीज है वो भी ये दवाई लेने का पहले डॉक्टर से जरूर बात करें। जो कुछ एंटीबायोटिक दवाई ले रहे हैं, कुछ सप्लीमेंट ले रहे हैं, वो भी ये दवाई लेने का पहले डॉक्टर से जरूर बात करें। अभी हम बात कर लेते हैं एफएक्यू। कुछ लोग बोलते हैं जी भाई हम विटामिन सी बढ़ाना चाहते हैं तो क्या करना चाहिए? आप विटामिन सी बढ़ाने के लिए जो भी साइट्रस फ्रूट है वो भी ले सकते हैं। अगर वो डेली बेस पे नहीं ले सकते तो आप लिमसी जो टैबलेट है वो भी ले सकते हैं, जिसके लिए आप ये वाला वीडियो देख लेना, इसमें डिटेल्स जानकारी दिया हुआ है। पूछोगे भाई इस कैप्सूल लेने का जो सिस्टम है ये क्या जब हम ड्राइविंग करते हैं या भारी मशीनरी चलाते हैं तब ले सकते हैं? आप बिल्कुल ऐसा ना करें। ये कैप्सूल लेने का बाद एक घंटा आराम से कई जगह में बैठे और देखे कोई साइड इफेक्ट या कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रहा है, आपको असोजोस इस टाइप का कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रहा है। अगर सब कुछ ठीक ठाक रहे तो फिर आप अपना काम कर सकते हैं। कुछ लोग पूछते हैं कि क्या खाली पेट में लिया जाना बेटर रहेगा? बिल्कुल नहीं रहेगा। आप इसको खाली पेट में ना ले, इसको कुछ खाने का बाद, स्पेशली मॉर्निंग नाश्ता करने का बाद और ज्यादा से ज्यादा लंच करने का 20 मिनट बाद आप ले सकते हैं। कुछ लोग पूछते हैं क्या ये रेगुलर बेस पे लेना चाहिए, तो ऐसा तो नहीं है जो इसका आदत बन जाएगा, बिल्कुल नहीं बनेगा। आप पहला स्ट्रिप लेने के बाद फिर दूसरा स्ट्रिप लेने का पहले डॉक्टर से कंसल्ट करें, फिर सब ठीक ठाक रहे, कुछ इंप्रूवमेंट बनता है तो फिर आपको आगे बढ़ना चाहिए। आशा करता हूं सारे इंफॉर्मेशन आपको एक ही वीडियो में मिल गया होगा। फिर भी अगर आपको कोई डाउट्स है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में आप अपना कमेंट्स लिख सकते हैं।
हमारा और एक चैनल है हेल्थ रिलेटेड, हेल्दी माइसेल्फ, नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहां जाए और लेटेस्ट हेल्थ रिलेटेड वीडियो पाए। और आपका स्वास्थ्य हमारा महत्वपूर्ण लक्ष्य है। कई लोग बोलते हैं भाई हमारा लीवर का प्रॉब्लम है, उसका बारे में भी जानना चाहिए, तो प्लीज आप राइट वाला वीडियो देख लेना। कई लोग बोलते हैं जो भाई आयरन का कमी है तो कोई वीडियो है तो बताइए, तो लेफ्ट वाला वीडियो देख लेना। धन्यवाद।